Hello my all YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने परिवार के साथ खुश होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब channel cute family में।
तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। और आज का ब्लॉग का शुरुआत हो रहा है किचन से। सुबह सुबह का समय है, अभी लगभग साढ़े आठ बज रहा है और मैं बना रही हूँ यहाँ पर ब्रेकफास्ट अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए भी। आज मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट में यहाँ पे बेसन का चीला, थोड़ा सा वेजिटेबल भी मिक्स करूँगी इसमें। कल मैं संडे कल संडे था तो कल मार्केट गई थी तो मैंने अपने हिसाब से लिए हैं सब्ज़ियाँ, क्योंकि मुझे अभी ज़्यादातर हरी सब्ज़ी ही खाना है। तो जो जो मुझे मिला और जो मुझे खाना है वो मैं लेकर आई थी। तो सोचा कि चलो आज चीला बनाती हूँ जिसमें सब्ज़ियाँ ज़्यादा ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादा ना सब्ज़ी ही लिया है, बेसन बस बहुत थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। यहाँ सब्ज़ी मैंने लिया है, बीन्स लिया है, शिमला मिर्च ली है, गाजर ली है लिया है और प्याज टमाटर सबको ना चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लिया है।
और यहाँ एक कटोरी में ले लिया है सभी वेजिटेबल जिसे मैंने चॉप कर लिया था, उसी में मैंने डाल दिया है बेसन और थोड़ा सा हल्दी, नमक और डाला है यहाँ पे अजवाइन और मिर्च भी काट कर हरा वाला मैंने इसमें डाल दिया था और पानी डाल करके अच्छा से यहाँ पे बैटर बना लिया है। यहाँ मैं बना रही हूँ अभी अपने हस्बैंड के लिए, तो उसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा डाला है मैंने, और क्योंकि चिपकता है थोड़ा, तो वैसे तो ज़्यादा ये वाले तवे पे नहीं चिपकता, हालांकि ये तवा मेरा ख़राब हो चुका है तो थोड़ा सा चिपकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, आसानी से पलट जाता है। लेकिन थोड़ा सा मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है ताकि अच्छा लगे। जो मैं अपने लिए बनाऊँगी ना उसमें तेल बहुत कम यूज़ करूँगी, कोशिश करूँगी ना के बराबर करूँ, लेकिन अगर तेल थोड़ा सा नहीं डालूँगी तो फिर है क्या है कि अच्छे से बनेगा नहीं, इसीलिए थोड़ी तेल तो डालूँगी ही। तो यहाँ मैंने बना लिया एक और ये दूसरी वाली है। तो यहाँ पर मैंने ना सोचा था कि तीन बने, लेकिन ऐसा होता है मेरे साथ, मैं हमेशा ही बोलती हूँ कि अधिकतर हो ही जाता है ज़्यादा, कि मतलब कुछ भी बनाऊँ तो एक दो तो ज़्यादा हो ही जाना है। तो मेरा यहाँ पे चीला ना चार बन चुका था, तो दो तो हस्बैंड ने तो दो ही खाया, वो तो दो से ज़्यादा खाते नहीं हैं। तो बाकी यहाँ पर बच गया था दो, जो कि मैंने बनाया था अपने लिए। तो यहाँ पर एक मैंने छोटा और लास्ट वाले को मैंने बड़ा इसलिए बनाया ताकि एक में मैं खा लूँगी और मुझे ना दो बार बनाऊँगी तो दो बार अलग अलग से तेल डालूँगी तो ज़्यादा तेल हो जाएगा, इसीलिए मैंने एक बार थोड़ा सा तेल डाल के और पूरा जितना बड़ा तवा था ना उतना बड़ा चीला बना लिया ताकि मतलब उसमें तेल कम लगे इसलिए। और यहाँ दूध मैंने चढ़ा दिया है, आ चुका था दूध तो दूध भी इधर चढ़ा दिया है, इधर दूध भी उबल जाएगा जब तक मैं इधर बना रही हूँ। कुहू यहाँ पे बैठी हुई है मेरे साथ, हस्बैंड मेरे चले गए थे नाश्ता करके, तो मैं इसके साथ यहाँ थोड़ा सा मस्ती कर रही थी। इसको बीच बीच में ज़रूरी है, नहीं तो बहुत ना चिड़चिड़ी सी हो जाती है, तो इसके साथ थोड़ा थोड़ा ना बीच बीच में मुझे खेलना भी पड़ता है। तो यहाँ मेरा लास्ट वाला चीला था जो बन के रेडी हो चुका था, तो मैं अभी ना इसको कट कर दे रही हूँ इस तरह से, क्योंकि बड़ा है ना तो प्लेट में नहीं आएगा, और इस तरह से काट के ना खाने में अच्छा लगता है, ऑमलेट जैसा लगता है।
तो मैंने रख दिया था बना कर के चीले को इधर और सोचा कि सबसे पहले किचन साफ़ करती हूँ क्योंकि नाश्ते के बाद मेरा हर रोज़ का यही रहता है कि किचन को पहले क्लीन कर लूँ, उसके बाद फिर मैं रूम की सफाई करूँगी। तो अभी मैंने नाश्ता नहीं किया था, फिर कुहू ने सामने देख लिया था ऑरेंज, तो बोली मम्मा ऑरेंज चाहिए, तो मैं अभी सोची कि उसको छील के दे लूँ ताकि वो इधर खाने में लगी रहेगी। तो मैं इधर जो बर्तन है वो सारे बर्तन को उसके जगह पे रखूँगी क्योंकि सुबह धोकर रखा है तो मैं जब झड़ जाता है, पानी गिर जाता है बर्तन से, तभी मैं उसको टांगती हूँ। तो बस इसीलिए मैंने सोचा इधर इधर इसको दे देती हूँ। और रोटियाँ मुझे याद ही नहीं था, मैं वैसे ही रखे उधर छोड़ कर के और लग गई थी उधर बर्तन को समेटने में। तो फिर मुझे अचानक से याद आया तो मैं यहाँ रोटियों को डाल दे रही हूँ ये वाले डब्बे में। मैंने इस बार सोचा था कि हॉट केस लूँगी, लेकिन ना बार बार दिमाग से ही निकल जा रहा है। जब मैं जा रही हूँ ना लेने कुछ भी सामान मार्केट, जैसे महीना में एक बार जाती हूँ, तो फिर मेरे दिमाग से ही निकल जाता है और जब वापस आती हूँ तो याद आता है कि मुझे लेना था। तो फिर इस बार भी मेरे साथ ना ऐसा ही हुआ है, मैं नहीं ले पाई। तो देखती हूँ अगले बार ना लिस्ट में उसको भी मैं रखूँगी ताकि मुझे याद रहे।
और फिर अभी ये मैं मिल रही हूँ आप सभी से। सारा काम ख़त्म करने के बाद झाड़ू, बर्तन, पोछा, टोटल काम ख़त्म हो गया था, मैंने नहा लिया था। उसके बाद का भी ये टाइम है, मैंने इधर दाल चढ़ा दिया था। ये लगभग साढ़े बारह बज रहे होंगे और दाल इधर मेरा बन चुका था तो मैंने इधर दाल में लगा दिया है छौका और भुजिया भी मैंने चढ़ा दिया था। तो भुजिया तो लगभग अभी हो ही चुका है, लेकिन अभी भी गैस पे ही है। तो मैंने दाल बना लिया, तो इधर अभी मैं चढ़ा दे रही हूँ चावल। और भुजिया मैं आज मैं ना बना रही हूँ आलू और फूल गोभी की भुजिया। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, बस चावल, दाल, भुजिया और सैलड थोड़ा सा काटूँगी क्योंकि मुझे चावल नहीं खाना। एक दो चम्मच चावल ही मैं खाऊँगी। सुबह जो मैंने बनाया था ना चीला, तो एक चीला मैंने खाया था, तो उसमें से एक बचा हुआ है, वही अभी मैं खाऊँगी। साथ में दही रहेगा मेरे लिए और सैलड रहेगा। तो मैं यहाँ लेकर आई थी गाजर, खीरा और मतलब बहुत सारे सब्जियाँ लेकर आई थी थोड़ा थोड़ा करके। तो अभी मैं गाजर लाई हूँ और खीरा लाई हूँ, तो वही टमाटर प्याज सारे चीज़ मिला करके और मैं अभी इसका बना लूँगी सलाद, क्योंकि अभी ना मुझे सलाद ही ज़्यादा खाना है। आ, मतलब उतना तो कुछ मैनेज हो नहीं पा रहा, लेकिन फिर भी कोशिश कर रही हूँ कि जितना हो सके कोशिश करूँ। तो यहाँ पर भर भर के मैंने ना सलाद ही आज बनाया है। मैंने एक खीरा, एक टमाटर, एक गाजर और एक प्याज लिया था, जिसमें ना एक प्लेट हो गया था मेरा यहाँ पे सलाद और एक छोटी कटोरी मैंने ली थी दही और फिर थोड़ा सा दाल भी पिया था मैंने। तो और एक जो चीला ये था मेरे पास चीला, तो इतना सारा मतलब फिर भी बहुत ज़्यादा हो गया था, पेट ना बिल्कुल भर गया था, जो कि अभी मैं भर भर के पेट नहीं खा रही हूँ, लेकिन फिर भी इतना सारा हो गया था। तो मैं खाई तो पूरा मेरा पेट ही भर गया था।
तो ये रहा मेरा सलाद। तो मतलब ना देख के भी अच्छा लगता है, ऐसा नहीं है कि मतलब आदमी को ना खाने में बोरिंग लगे। मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, एंजॉय कर रही हूँ मैं अपने डाइट वाले टाइम को। तो ये मेरा खाना यहाँ बन कर के हो चुका है रेडी। और अभी मैं भी, ये तो चावल मेरे हस्बैंड के लिए है, साथ में ही खाऊंगी, देखूंगी एक दो चम्मच खाऊंगी, नहीं तो चावल तो मैं बिल्कुल नहीं खाऊंगी। और ये सलाद, ये दही और भुजिया और दाल, तो यही है। और ये सुबह वाला जो चीला था वो है, तो उसको भी अभी मैं रखूँगी साथ में थाली में ही। और इसके बाद हम लोग चलते हैं खाने। ये है आज का हमारा हेल्दी और टेस्टी वाला खाना। फिर ये टाइम हो चुका है अभी लगभग तीन से साढ़े तीन के बीच का। और ग्रॉसरी का टोटल सामान मैंने बोला था ना आज मुझे सारा रखना है जगह पे, तो सारा काम ख़त्म करने के बाद झाड़ू वाड़ू जो बचा रहता है ना खाना वाना खाने के बाद का, तो मैंने तो झाड़ू सिर्फ नहीं किया है, बर्तन धोया है, क्योंकि अभी जब मैं ये सामान सब रखूँगी ना जगह पे तो उस समय ना बिखर ही जाता है रूम में पूरा। तो इसीलिए मैंने सोचा कि पहले इसको कर लूँ, उसके बाद मैं करूँगी झाड़ू। तो अभी सारा मैं ले लेकर आ गई हूँ बेड पे ही, नीचे रखूँगी तो कुहू ले लेके भागेगी इधर उधर, इसीलिए मैंने सोचा बेड पे ही रखते हैं और वहीं पे रख के सभी चीज़ों को समेट के, अच्छा मतलब जगह इसका जहाँ भी है धरा दूँ। तो मैं ना सारा ग्रॉसरी का सामान जितना भी है एक बैग में रखती हूँ, क्योंकि इतना बड़ा मतलब बर्तन मेरे पास है नहीं, डब्बे हैं नहीं कि जिसमें मैं रखूँ। और जब मैं ये वाले मतलब क्वार्टर में नहीं, दूसरे वाले क्वार्टर में रहती थी ना, वहाँ पे इतना ज़्यादा चूहा परेशान करते थे मुझे कि मैं क्या बताऊँ। मतलब जिस भी डब्बे में रखती थी ना, सारा डब्बा ही काट देते थे। तो उसमें से अभी दो डब्बे हैं मेरे पास जो कि उन काटा हुआ ही है, तो मैं उसमें ऐसा चीज़ रखती हूँ जो कि खाने वाला ना हो। तो इसीलिए फिर मैंने सोचा था ना कि बैग में ही रखूँगी, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें हो जाता है ना ग्रॉसरी वाला, तो उतना बड़ा तो डब्बा है भी नहीं, और प्लास्टिक के डब्बे रहते हैं तो चूहे तो काट ही देते हैं। इसीलिए मैंने सोचा था ना कि मैं बैग में रखूँगी, लेकिन इस वाले में मैं ना रख के चली गई थी। जब मैं घर गई थी तो उससे पहले मैंने इसी में सारा कुछ डाल के रखा हुआ था। चूहों को यहाँ पे भी ना ये इसका जो खुशबू से पता चल गया, और इस वाले बैग को भी ना एक जगह काट दिया है चूहों ने। लेकिन फिर भी मैं ना फिर सोच रही हूँ कि चलो अब ये तो ख़राब ही हो गया है, तो मैं सारा इसी में रख दूँगी, और पैक रहेगा तो ये रहेगा, चींटियों से भी बचा रहेगा और चूहे से भी बचा रहेगा। तो मैं इसी में सारा भर के और रख देती हूँ। और जब भी मुझे ज़रूरत पड़ती है, मतलब जो चीज़ें ज़रूरत हो जब लाती हूँ ना सामान, उस समय अगर ज़रूरत रहती है तो उसको मैं निकाल के किचन में रख लेती हूँ, और जिसकी ज़रूरत नहीं रहती उसको मैं बैग में ही डाल के रख देती हूँ, और जब जब मुझे ज़रूरत पड़ती है तब तब मैं निकाल के और ले जाती हूँ। तो ये ना आज बहुत ही ज़्यादा भारी हो गया है <laughs> क्योंकि आज मैं बहुत मतलब इस बार मैंने ना बहुत सारे चीज़ ऐसे मैं लाई हूँ जो कि मैं और बार नहीं लाती थी क्योंकि अभी मेरा डाइट चल रहा है ना तो इसलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी लाई है जो कि मेरे लिए ज़रूरी था। तो बस इसलिए ना इस बार बहुत ज़्यादा भारी हो चुका है। और यहाँ पर बचता है साबुन जो कि बाथरूम और किचन के यूज़ का है तो सर्फ और जो भी होता है ना कॉलगेट वगैरह या साबुन वगैरह तो मैं बाथरूम में ही सारा कुछ रख देती हूँ और जो किचन का रहता है वो किचन में रखती हूँ, जैसे साबुन, स्क्रबर ये सब। और ये देखिए, ये मैंने लिया है अपने लिए पर्स, जो कि मैंने बताया था ना आप लोगों को पिछले वीडियो में मिल ही नहीं रहा था। तो फाइनली ये मुझे मिला, जो कि ये मुझे विशाल से ही मिला। इस तरह का पर्स भी मुझे कहीं नहीं मिला, मैं कितने दुकान ढूंढी हूँ फिर भी मुझे नहीं मिला। तो फाइनल विशाल विशाल से ही मुझे मिला तो मैंने ले लिया। कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और ये मैंने पर्दा लिया है भी टू से, मुझे एक पर्दे की ज़रूरत थी तो गई थी भी टू में भी पर पर्स ही देखने, तो मैंने देखा इसका प्राइस तो एक सौ पचहत्तर का है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और यहाँ पर ना विशाल में ढाई सौ का मिलता है ये, तो इसीलिए मैंने ना ले लिया था। और ये ना एक आंटी हैं जो बगल में ही रहती हैं, तो मतलब नहीं एक है जो ड्राइवर भैया, उनकी मतलब मामा की बेटी आई हुई थी, तो वो कुहू से मिलने के लिए आई थी, तो बहुत सारा चीज़ लेकर आई थी खाने का। वो लोकल ही हैं, लेकिन पता नहीं मतलब लोकल लोग ना बहुत जल्द कम ही यहाँ के लोग हैं जो बाहर के लोगों से बातचीत करते हैं, लेकिन वो स्पेशली मेरी बेटी से मिलने आई, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और मुझे थोड़ा सा ख़राब भी लगा कि वो आई तो मेरे घर चाय भी नहीं पी, बोली वो चाय नहीं पीती हैं और फिर तुरंत से चली गई, इसलिए मैं कुछ कर भी नहीं पाई। तो उनको ना अगले ही सुबह निकलना था, इसीलिए ना मुझे बुरा भी लगा कि अगर रहती तो मैं एक दिन उनको खाने के लिए भी ज़रूर पूछती, कम से कम इतना तो हुआ। और लोग यहाँ के ना मिलते भी नहीं हैं, मतलब बातचीत भी करना नहीं ठीक समझते, लेकिन वो स्पेशली मेरी बेटी से मिलने आई, मुझे बहुत अच्छा लगा। और साथ में इतना सारा मतलब खाने पीने का चीज़ भी लेकर आई और मैं मेरे घर से वो पानी भी नहीं पी के गई, इसलिए मुझे ख़राब लगा। लेकिन वो फिर बोली कि मैं मुझे आना है नौ तारीख को, तो हम लोगों ने सोचा है कि जब आएंगी ना तो एक दिन उनके लिए खाना रखूँगी घर पे। उसके बाद ना सारा सामान रखने के बाद मैंने रूम में झाड़ू किया और ये लगभग छः बजे का टाइम है। तो ये टीवी जो आया था ना तो उसको ना सेट करने के लिए flipkart की तरफ से मतलब जो देते हैं उन्हीं लोग भेजते हैं। तो फिर ये आना था इन लोगों को कल संडे को ही, लेकिन ये लोग नहीं आए क्योंकि कल के दिन इन लोग का छुट्टी रहता है। तो आज आए हैं शाम के टाइम में, वो भी तीन चार बार कॉल करने के बाद। हो सकता है बिज़ी होंगे इसलिए नहीं आ रहे थे। तो फाइनली अभी आए हैं तो अभी ये सेट कर रहे हैं टीवी को। कुहू तो बहुत ज़्यादा खुश थी, बोल रही थी वाह टीवी टीवी मतलब देखती है ना जो जो चीज़ें उस चीज़ का नाम लेके बोल रही थी, मम्मी देख कुहू देख। तो ऐसा ना निकू जा के घर जाती है तो वहाँ पे देखती है तो इसको पता है कि ये टीवी है और इसमें चीज़ें दिखाई जाती है, मतलब कार्टून वगैरह देती है, तो इसलिए उसको पता था। फिर हम लोगों ने अपना टीवी में मतलब सबसे पहले ना यहाँ पे गणेश जी का शुरू किया गाना, उसी से हम लोग स्टार्टिंग की अपने टीवी को देखना। तो आज का ब्लॉग ना यहीं पे ख़त्म करते हैं। कैसा लगा आज का ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, channel पर नए होंगे तो subscribe ज़रूर करिएगा। Bye bye.